हेलो दोस्तों नमस्कार आज मैं बनाऊंगी हलवाय जैसा कचोड़ी वाला आलू का सबजी तो आप सभी का फर्माईस था कि मैं बजार जैसा कचोड़ी का सबजी बनाना बताऊं तो आज मैं ले के आई हूँ और ये बहुत ही जटपट बनेगा और ये बहुत फास्ट बनने वाला रेसिपी है और बिना मेहनत का आपको ये कचोड़ी वाला आलू का सबजी आप घर पे बना सकते हैं वो भी मिंटो में और कुछ खास मसाले हम डालेंगे इसमें तो आई ये हम जान लेते हैं तो सबसे पहले हम एक कड़ाई में दो बड़ा चमस सरसो का तेल डाल ले रहे हैं और हम 500 ग्राम आलू का उबाल के रख लिए हैं छील के कुछ तड़का डालेंगे हम तेल जैसी हमारा गरम होगा हम लाल मिर्च और जीरा का तड़का डाल देंगे इससे बहुत ही चटपटा और बहुत टेस्टी बनता है कचवडी वाला सबजी तड़का को अच्छा से भून लें और यहीं पे 200 ग्राम कटा हुआ टमाटर डालें टमाटर इसमें ज़्यादा डालेगा दोस्तों ध्यान रखिएगा तो देखिए हम 200 ग्राम टमाटर को रॉफली ही काटे हैं टमाटर इसलिए ज़्यादा डालना है कि इसका ज़्यादा तरी बनेगा यानि कि ग्रेवी बनेगा ज़्यादा और वो आपको कचवडी के साथ खाने में बहुती मज़ा आएगा तो टमाटर को हमें अच्छा से गला लेना है तो देखिए हम भूनते हुए टमाटर गला रहे हैं इधर हम मसाला रेडी कर रहे हैं दो चमच धनिया पाउडर एक चमच या डेड़ चमच इतना आप तीखा पसंद करते हैं उतना लाल मिर्श डाल लें और यहीं पर एक चमच देख रहे हैं आप हलदी डाल रही हूँ मैं और यह गरम मसाला है आधा चोटा चमच गरम मसाला इनी मसालों में हम बजार जैसा कचोड़ी का सबजी घर पे बनाएंगे तो देखिए यह मैं हलवाई से सीखी हूँ और आप भी जरूर इस तरीके से बनाएं टमाटर हमारा यहां पर गल चुका है तो हम मसालों को डाल लेंगे और कुछ मसाले इसके लिए खास है जो कि मैं एंड में डालूंगी सबजी पकने के बाद तो देखिए मसाला को और टमाटर को अच्छा से भून लें इसमें से तेल उपर आजाना चाहिए जैसे कि आपको वीडियो में नजर आ रहा चलाते हुए इसे 5-7 मिनट तक आप टमाटर को बिल्कुल गल लें तो आपको नजर आ रहा हुआ कि यह जो टमाटर है बिल्कुल गल चुका है और यही चाहिए हमें कचोड़ी वला सबजी बनाने के लिए तो देखिए हम आलू को बोईल करके पहले से रखे तो जैसे कि बताईयी आपको तो सबसे पहले आलू को हम बनाता हम करेंगे जादा हम बारीक नहीं करेंगे थोड़ा थोड़ा आप देखें होंगर काचौड़ी जब भी खाते होंगे बजार में तो एक एक छोटा छोटा टुकड़ा आता है सबजी में और वो बहुती मज़ा आता है खाने में थोड़ा सा 3-4 चमच के करीब हम पाने डाल ली हैं कि जो मसाला है हमारा जलेना और अच्छा से हमें मिक्स कर देना है मसाला को आलू के साथ और यहीं पे स्वाद अनुसार नमक डालें मैं यहां पे 4-5 चमच नमक डाली हूं आप चाहें तो स्वाद अनुसार डालें तो देखिए यहां पे ढखकन से ढखके low flame पे पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे। चलाते हुए छोड़ेंगे। कि हमारा जो आलू है वो भी भून जाए। उसमें सोंधापन आजाए आलू में भी। तो ध्यान रखेगा। जब आप 5 मिनट के लिए भून रहें। तो इसे low flame पे ही भूने। क्योंकि मसाला आपका अल्रडी भून चुका है और वहीं पर आपको जितना ग्रेवी रखना हो यानि कि रस्यदा जितना बनाना हो उतना बनाईएगा वैसे आलू ठंडा होने के बाद में रस्यदा कम हो जाता है तो थोड़ा सा कोशिस करें कि आप सुरू में ही थोड़ा ज़्यादा पानी एड़ कीजिएगा और यहीं पर हम सेक्रेट मसाला डालते हैं तो दो चम्मच खाने वाला चम्मस से ये आमचूर पाउडर है जो की हल्वाई लोग ढलते हैं कचाओडी का सबजी में यानि कि जो कचोड़ी के साथ आप जो सबजी खाते हैं उसमें आमचुर का मात्रा जादा रहता है जब जाके वो चटपटा एक अलग सा खटापन लगता है खाने में और बहुती मज़ा आता है सभी को तो अब हम ढखकन सा ढखके इसे पांच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाते हैं और इधर यह देखिए हम भूना हुआ जीरा ले लिए हैं ऐसे हम दरदरा कूट ले रहे हैं आप चाहें तो बारीक भी कूट के डाल सकते हैं यहां पर दरदरा कूट रहे हैं क्योंकि हम खलब अपन फ्लेवर आता है आलू की सबजी में और आप जब इसका कचवड़ी डाल के खाईएगा उपर से तो मजा आ जाएगा तो देखिए थोड़ा सा मोटा या थोड़ा सा पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं तो मैं जैसा बजार में बनता है रस्यदार वैसी ही रख जी तो लग रहा ना कि बजार वले भाईया के साथ हम जैसा खाते हैं दोने में वैसी सबजी लग रहा ना दोस्तों तो देखिए उपर से ये कचवड़ी में डालूंगी कचवड़ी का वीडियो आप बोलिएगा तो मैं जरूर अफ्लोड करूंगी अपने चैनल पे तो ज बजार जैसा फूला फूला बनाएं तो इसका सिक्रेट भी है और आपको मैं जरूर बताऊंगी अगर आपको हमारे ये कचवड़ी वाला अलू का सबजी पजन दाया हो दोस्तों तो इसे जरूर ट्राइग करें घर पे और कमेंट बॉक्स में लिग के हमें बतायें कि आप आपका जो कचवड़ी वाला सब्जी बना घर पे कैसा बना अगर आपको हमारी ये रेसीपी अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे और अपने फैमली फ्रेंड जिने कचवड़ी वाला सब्जी खाना पसंद उन्हें जरूर सेयर करें तो हम मिलते हैं एक नए रेसीपी में दूरे रहें दोस्तों बाई बाई